Hello everyone, good evening. स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भारत की जनगणना। 2011 में जो हमारी जनगणना हुई है उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और इससे जुड़ी 45 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी लेकर आया हूँ इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं तो डेफिनेटली मैं गारंटी लेता हूँ कि सारा क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्स में डेफिनेटली इससे बाहर क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। आप अच्छे से वीडियो को देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चंस को समझते हैं। इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1872 ईस्वी में। यहाँ पे दो पॉइंट्स पहले आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे क्वेश्चंस में पूछा गया कि पहली बार जनगणना कब हुई थी, तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में सबसे पहले 1872 में जनगणना हुई थी। लेकिन क्वेश्चंस में ये पूछता कि भारत में नियमित रूप से जनगणना स्टार्ट कब हुआ था, प्रारंभ कब हुआ था, यानी कि जो प्रत्येक 10 वर्ष पे जनगणना हम लोग देखते हैं वो कब से स्टार्ट हुआ था, तो वो स्टार्ट हुआ था 1881 ईस्वी में। इस क्वेश्चन के लिए क्या क्वेश्चन बनता? क्वेश्चन ये बनता है कि भारत में नियमित रूप से जनगणना कब प्रारंभ हुई थी, तो वो 1881 ईस्वी में। किसके समय में? लॉर्ड रिपन के समय में। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब थी? स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना जो प्रत्येक 10 वर्ष पे की जाती है, तो 1951 में स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना थी। ये पॉइंट याद रखेंगे। एक क्वेश्चन अब ये बन सकते हैं कि 1951 में जनगणना के समय जनगणना आयुक्त कौन थे, तो आर ए गोपालास्वामी, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, 2011 के जो जनगणना हुआ वो हम देखें तो अगर हम स्टार्टिंग से देखें 1881 से देखें तो ये कौन सी जनगणना थी? 2011 की जनगणना, ये 15वीं जनगणना थी। ठीक है, 15वीं जनगणना थी। लेकिन अगर क्वेश्चंस में ये पूछता है कि स्वतंत्रता के बाद से यानी कि स्वतंत्रता के पश्चात से 2011 की जनगणना कौन सी जनगणना है, तो ये 7वीं जनगणना थी। ठीक है, 7वीं जनगणना थी। तो मैं आपको बता दूं कि ये सभी के सभी पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है? जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व का सही अवरोही क्रम क्या है? अवरोही क्रम यानी कि आपको बताना कि डिसेंडिंग ऑर्डर, और डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब घटते क्रम में। तो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किसका है? सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व जो होता है वो बिहार का होता है, और कितना? 1106। सेकंड नंबर पे बंगाल अट्ठा-, 1028 याद रखेंगे, और थर्ड नंबर पे केरल 860। अब यहाँ पे आप मैंने आपको क्या बताया, पहले नंबर पे बिहार, दूसरे नंबर पे बंगाल और तीसरे नंबर पे केरल। तो राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। बहुत सुपर क्वेश्चन है, याद रखेंगे। जनसंख्या की दृष्टि से, सॉरी जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से सबसे टॉप पे जो है वो बिहार है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि निम्न में से किस प्रदेश में महिला साक्षरता सबसे अधिक है? महिला साक्षरता जो सबसे अधिक है। यहाँ पे क्वेश्चन आपको रैंडमली देखने को मिलेगा, लेकिन सारा का सारा क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा जनगणना से रिलेटेड, तो ध्यान रखिएगा।
तो महिला साक्षरता सबसे अधिक किसकी है? तो हमारे देश में जो अगर बात करें केरल, तो केरल को पूर्ण साक्षर राज्य माना जाता है और पूर्ण साक्षर राज्य होने के तौर पे यहाँ पे महिला साक्षरता जो दर है वो सबसे अधिक है अन्य सभी राज्यों के मुकाबले। ये तो क्लियर है। अगर यही क्वेश्चन में पूछ जाता है कि सबसे कम साक्षरता जो है महिला साक्षरता किस राज्य की है, तो उस कंडीशन में हो जाता है राजस्थान। ध्यान रखेंगे राजस्थान, ठीक है। सेकेंड अगर बात करें तो वो बिहार हो जाता। देखिए राजस्थान में सबसे कम महिला साक्षरता दर होना कितना है, तो करीब करीब बावन पॉइंट छः छः परसेंट, ठीक है, बावन पॉइंट छः छः परसेंट। लेकिन बिहार में महिला साक्षरता दर की बात करें तो उस कंडीशन हमारा बिहार में हो जाता है fifty three point three three percent. तो कह सकते हैं कि सबसे कम जो है वो किसका है, राजस्थान में महिला साक्षरता दर सबसे कम है। ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी अधिकतम है। आबादी का मतलब जनसंख्या वहाँ की सबसे अधिकतम है। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या या फिर आबादी अधिकतम है। सबसे अधिक जनसंख्या वाला जो राज्य है वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश सबसे टॉप। सेकंड नंबर पे कौन है? सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र और थर्ड नंबर पे बात करें तो थर्ड नंबर पे अपना बिहार, ठीक है, थर्ड नंबर पे बिहार आता है। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है कि भारत में 2001 से लेकर के 2011 में साक्षरता में वृद्धि दर क्या है। साक्षरता में वृद्धि कितनी हुई है आपको बताना है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 9.2 प्रतिशत। Option A will be correct answer और ये सुपर क्वेश्चन से याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है कि जनसंख्या के आकार की दृष्टि से, यानी कि जनसंख्या के आकार की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जनसंख्या के अकॉर्डिंग आपसे पूछा जा रहा है, तो जनसंख्या के अकॉर्डिंग सबसे छोटा जो राज्य है वो है सिक्किम, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाता। लेकिन क्वेश्चंस में ये पूछता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन सा होगा, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो होता एरिया के अकॉर्डिंग हमारा ये हो जाता गोवा, एरिया के अकॉर्डिंग गोवा और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो हो जाएगा वो कौन सा है, तो सिक्किम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन, 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या की दृष्टि से भारतीय राज्यों में कौन सा स्थान है। यानी आपको बिहार के बारे में बताना है कि बिहार के जनसंख्या के अकॉर्डिंग भारतीय राज्यों में इसका स्थान कौन सा है, क्रम कौन सा है। तो मैंने आपको जस्ट ऊपर में बताया था कि सबसे टॉप पे आता है उत्तर प्रदेश जनसंख्या के मामले में, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र और थर्ड नंबर पे जो आता है वो है हमारा बिहार, थर्ड नंबर पे Bihar. Option C will be correct answer. लेकिन क्वेश्चंस में अगर ये पूछ लेता है कि एरिया के अकॉर्डिंग बिहार का स्थान बताइए, एरिया के अकॉर्डिंग जो बिहार है इसका स्थान कौन सा होगा, तो मैं आपको बता दूं कि एरिया के अकॉर्डिंग बिहार का स्थान बारहवां नंबर, ठीक है, बारहवां नंबर।
लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि इससे पहले ग्यारहवें नंबर पे कौन है? ग्यारहवें नंबर पे तेलंगाना, आप ये याद रखेंगे। अगर हम बात करें कि इसके बाद तेरहवें नंबर पे कौन है, तो वेस्ट बंगाल। तो ये दो पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, याद रखेंगे। ग्यारहवें नंबर पे तेलंगाना, बारहवें नंबर पे बिहार। किसके बात कर रहे हैं हम लोग? एरिया के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, ठीक है। तेरहवें नंबर पे वेस्ट बंगाल। तो ये सभी चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या का कितने प्रतिशत शहरों में रहता है? One of the most important questions. तो यहाँ से देखिए दो क्वेश्चंस बनता है, या तो फिर डायरेक्ट आपसे शहरों में पूछा जा सकता है या फिर ग्रामीण में पूछा जा सकता है। लेकिन मैंने पूरी पूरी कोशिश की कि इसी क्वेश्चंस में दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाए। मैंने अक्सर आपको इसी टाइप का ऑप्शंस देखने को मिलेगा, इसी तरह से मैंने ऑप्शन सजाने की पूरी पूरी कोशिश की है जहाँ से आपको दो क्वेश्चंस बन सकते हैं, दो से तीन क्वेश्चंस डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो देखिए अगर हम बात करें कि ग्यारह के अनुसार जनसंख्या के कितने प्रतिशत शहरों में निवास करता है, तो इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत जो कि शहरों में निवास करता है। तो बात अभी आती है कि ग्रामीण क्षेत्रों में कितना होगा, तो हंड्रेड में से आप घटा लो, लगभग हम ये कह सकते हैं कि अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत जो कि ये हम कह सकते हैं ग्रामीण में निवास करते हैं, ग्रामीण निवासी है। ऑप्शंस नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शंस बी, ठीक है। शहरों में पूछा जा रहा है तो शहरों में इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत, ग्रामीण में रहने वाले जो कि कितने प्रतिशत है जनसंख्या, तो है अड़सठ पॉइंट आठ चार प्रतिशत। अगला पॉइंट देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे बड़े राज्यों का सही क्रम क्या है? ऊपर हम लोगों ने देख चुका है। आई होप कि आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर डेफिनेटली कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सबसे टॉप पे जो है सबसे अधिक जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश है, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र, थर्ड नंबर पे Bihar. Option A will be correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न क्या करें कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? सबसे बड़ा केंद्र प्रशासित प्रदेश कौन सा है बताइए। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो है options number A Delhi. Options A will be correct answer. Second rank पे, थर्ड रैंक पे भी हम देख लेते हैं। सेकंड रैंक पे हमारा आ जाएगा पांडुचेरी, ठीक है, ठीक ध्यान रखेंगे, second number Pondicherry. Third number पे हम अगर बात करें तो थर्ड नंबर पे आता है जो कि चंडीगढ़, ठीक है। सबसे छोटा राज्य की बात करें, देखिए जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य तो केंद्र शासित प्रदेश हो ही गया, सॉरी केंद्र शासित प्रदेश के रूप में दिल्ली। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लिया जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा होगा, तो उस कंडीशन में लक्षद्वीप को टिक करेंगे, ठीक है, सबसे छोटा। आई होप कि यहाँ तक तो आपको कोई डाउट्स नहीं है। Option A will be correct answer. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक ज़रूर करेंगे, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों का जनसंख्या के आधार पर सही क्रम क्या है। यहाँ पे आपको क्या बताना है कि आप ध्यान दीजिएगा, जनसंख्या के आधार पर राज्यों का सही क्रम बताना। और यहाँ पे मैंने टॉप फाइव यहाँ पे लिया है, ऊपर हम लोगों ने देखा था ऑलरेडी तीन, लेकिन यहाँ पे जो सजा गया आपके पाँच लिया गया। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा भी गया, तो इस थोड़ा सा आप इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, हो सकता है कि पेपर में आपको भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो देखिए ऊपर में हम लोगों ने ऑलरेडी देख चुका है कि सबसे अधिक जो है उत्तर प्रदेश है सेकंड नंबर पे, महाराष्ट्र थर्ड नंबर पे बिहार। यानी कि हम यहाँ पे अगर सजाएं तो एक तीन दो, इसके बाद हम देख सकते हैं कि एक तीन दो के बाद हमारा ऑप्शन दो दो मैच कर रहा है। तो उस कंडीशन में अगर हम देखें तो हमारा सही जो उत्तर होगा यानी कि चौथे नंबर पे पश्चिम बंगाल, पाँचवें नंबर पे आता है आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा होगा फाइव फोर, ये हमारा कंडीशन होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। ये होगा पांच राज्यों का सही क्रम जो कि टॉप फाइव है जनसंख्या के मामले में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार देश में 2001 से 11 के दशक में दशक के दौरान जनसंख्या वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही। जनसंख्या वृद्धि दर आपसे पूछा जा रहा है कि 2001 से लेकर के 2011 में जब जनगणना हुआ तो 10 वर्ष के दौरान, दशक के दौरान जनसंख्या वृद्धि कितनी रही। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या है? Right answer will be options A, सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत, सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत। देखिए अगर हम बात करें कि 2001 में कितना था तो 2001 में 21.54 था, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि 2011 में जो वृद्धि दर हुआ, वृद्धि दर में कमी हुआ, घट करके इक्कीस पॉइंट फाइव फोर से घट करके सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। ठीक है, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में 2001 से 11 की अवधि में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रही है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रही है सभी स्टेटों में मिलाकर हम देखें तो दो हज़ार ग्यारह, एक से लेकर के 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग जनसंख्या वृद्धि में सर्वाधिक रही है और वो राज्य है मेघालय। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। लेकिन क्वेश्चंस में अगर यही पूछ देता कि सबसे कम, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि सर्वाधिक रही तो सबसे कम कौन सा रहा, तो सबसे कम रहा या फिर कह सकते हैं कि नकारात्मक रही, उस कंडीशन में आपको हुआ नागालैंड। ठीक है, नागालैंड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम किसे टिक करेंगे, ऑप्शन डी को। क्वेश्चन नंबर 14 में कह रहा है कि 2011 की जनगणना आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि सबसे कम है। देखिए जस्ट मैंने आपको, आपको ऊपर में बताया कि सबसे अधिक वृद्धि तो मेघालय की थी, लेकिन सबसे कम जो होगा वो नागालैंड का रहा। नागालैंड का सबसे कम भी कह सकते हैं या फिर क्वेश्चन में नकारात्मक भी रही थी जो कि माइनस में वृद्धि हम कह सकते हैं कि माइनस में हुआ था। Option number C right answer है।
नेक्स्ट प्रश्न, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे छोटे राज्यों का सही क्रम क्या है? ऊपर में हम लोगों ने देखते आ रहे हैं सबसे बड़े तीन राज्य, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़े तीन राज्य कौन कौन थे, एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा रहा है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे छोटे राज्य कौन कौन से हैं, तो सबसे छोटा अगर हम बात करें तो मैंने आपको बताया था कि सिक्किम जो है सबसे छोटा है, सिक्किम सबसे छोटा। उसके बाद हम बात करें कि इससे थोड़ा सा अगर हम देखें इसमें ज़्यादा जनसंख्या मिजोरम है और इससे थोड़ा सा ज़्यादा जो कि जनसंख्या अरुणाचल प्रदेश में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, option B will be correct answer. Question number 16 में क्या कह रहा है, जनसंख्या के संदर्भ में निम्न वर्षों में से किस एक को महान विभाजन वर्ष कहा जाता है? महान विभाजन वर्ष कहा जाता है, वीवीआई प्रश्न है, बताइए। महान विभाजन वर्ष के रूप में जाना जाता है 1921 को। Options B will be correct answer. अब बात कर लेते हैं कि क्यों जाना जाता है। देखिए एक्चुअली हुआ ये था कि 1911 से लेकर के 1921 का जो जनगणना हुआ, इसमें क्या हुआ था कि भारत की जनसंख्या की जो दशकीय वृद्धि थी वो ऋणात्मक रही थी। इसमें करीब करीब 77 लाख की कमी आई थी। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि 1911 में जो जनगणना हुआ उसके मुकाबले में जब 2019 का सॉरी 1921 का जो जनगणना हुआ तो इस कंडीशन में पाया यह गया कि भारत की जनसंख्या में 77 लाख की कमी आई है और इस वजह से कहा जाता है कि महान विभाजन का वर्ष। ठीक है, तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, options B will be correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि भारत की उच्चतम जनसंख्या वृद्धि दर कब रही, यानी कि कौन से आंकड़े के अनुसार ये बात हम कह सकते हैं कि जो भारत की उच्चतम जनसंख्या वृद्धि रही, जैसे कि हम लोगों ने ग्यारह से इक्कीस देखा सबसे कम रही जिसको महान विभाजन वर्ष जाना जाता है, उसी तरह से सबसे अधिक वृद्धि कब हुई थी, तो वो है इकसठ से इकहत्तर। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, इकसठ से इकहत्तर। क्लियर। अगला पॉइंट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी क्षेत्र में जनसंख्या अधिक्य का अर्थ तात्पर्य क्या है? जनसंख्या आधिक्य का तात्पर्य क्या है? किसी क्षेत्र में जनसंख्या आधिक्य का क्या तात्पर्य है? इसका सीधा सा मतलब होता है जनसंख्या एवं संसाधन विकास से। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की, और अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 ये कह रहा है कि जनसंख्या घनत्व का क्या अर्थ है? जनसंख्या घनत्व का क्या अर्थ है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बताइए। जनसंख्या घनत्व का अर्थ होता है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को कहते हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर है। ठीक है, अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ से बता दूं, पहले भी हम लोगों ने ऊपर में देखा था कि सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व हमारे किस राज्य की है, तो बिहार की सबसे अधिक है। सबसे कम की अगर बात करें तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला वो राज्य कौन सा है, तो अरुणाचल प्रदेश है। ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश सबसे अधिक बिहार, सबसे कम अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला भारतीय राज्य कौन सा है? फिर से वही क्वेश्चन आ गया, बताइए।
इसीलिए मैं बोलता हूँ कि ध्यान से अगर वीडियो को देखते रहिएगा तो आपका तो क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी क्लियर कर दूंगा और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस आपको देखने को, रिवाइज करने को ही मिलता है। ऊपर में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुका होता हूँ, लास्ट में आपको क्वेश्चन सिर्फ देखने का रहता है, तो ध्यान से सुनते रहिए। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य मैंने आपको बताया कि बिहार, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। सबसे कम जनसंख्या घनत्व मैंने आपको बताया कि अरुणाचल प्रदेश, सत्रह व्यक्ति यहाँ पे है, जबकि ग्यारह सौ छः हम कह सकते हैं कि हमारा बिहार, ठीक है, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य होता है, सबसे कम अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए जनसंख्या घनत्व के साथ आपको मैच करना है और ये सबसे ऊपर से टॉप जो जनसंख्या घनत्व वाले स्टेट हैं उनका यहाँ पे मैच करना है। तो चलिए एक एक करके मैच करके देखते हैं कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। तो हम लोग पहले मैच करते हैं कि बिहार का ऑलरेडी हम देख चुके हैं ग्यारह सौ छः, यहाँ पे ए का दो के साथ मैच होगा, ए का दो के साथ तो तीन मैच कर रहा है, तो आगे हमें बढ़ना पड़ेगा। अगर हम आगे बढ़े तो केरल का क्या होता है, इसके अगर हम देखें सेकंड फर्स्ट रैंक तो सबसे अधिक बिहार का जनसंख्या घनत्व है, सेकंड रैंक पे जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक किसका है, पश्चिम बंगाल का, कितना होता है दस सौ अट्ठाईस। वेस्ट बंगाल में लिख देता हूँ, वेस्ट बंगाल दस अट्ठाईस, दस अट्ठाईस तो आप मैच करिए, वेस्ट बंगाल का दस अट्ठाईस देखिए यहाँ पे, यानी कि डी का फर्स्ट के साथ सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन मिल रहा है, कह सकते हैं कि सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। बाकी को भी मैच कर लेते हैं। थर्ड रैंक पे अगर हम बात करें थर्ड नंबर पे कौन है, तो थर्ड नंबर पे आता है केरल, ठीक है, थर्ड नंबर पे केरल कितना होता है आठ सौ साठ, थर्ड नंबर पे केरल आठ सौ साठ। और फोर्थ नंबर की बात करें तो यूपी हम कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश जो है उसका आठ सौ उनतीस। अब आप सभी को अच्छे तरीके से मैच कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो right answer will be option C, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का पुरुष और स्त्री का अनुपात क्या, पुरुष और स्त्री का अनुपात जिसको लिंग अनुपात भी कहते हैं, तो बताइए कि क्या अनुपात होगा। देखिए 2011 के अगर हम देखें तो 2011 में हमारा जो ये जनसंख्या का अनुपात है, जनसंख्या या फिर लिंगानुपात कह सकते हैं, ये है कि 1000 पुरुषों पर 943 स्त्रियां, ठीक है, ये कह सकते हैं right answer will be option D. लेकिन यही अगर हम देखें 2001 के अकॉर्डिंग क्या था, 2001 में जो आप यहाँ पे 943 देख रहे हैं ये 933 था, ठीक है। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि 2001 से लेकर के 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग जो स्त्रियों के लिंगानुपात में कितनी वृद्धि हुई है, तो 10 अंक की वृद्धि हुई है, देख सकते हैं 933 से 943, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को आप ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हरियाणा, ठीक है, हरियाणा आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो बताइए कि यहाँ पे कौन सही नहीं है। बहुत ही सुपर क्वेश्चन है, वीवीआई इसको मान के चलिएगा, यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए पहले बात करते हैं कि केरल में स्त्री पुरुष जो अनुपात है महिलाओं के पक्ष में। महिलाओं के पक्ष में होने का मतलब क्या है? मैंने आपको जो ऊपर हम लोगों ने रेशियो देखा था 1943, ठीक है। ये क्या होता है कि 1000 पुरुष पे 943 महिला, ठीक है। तो यहाँ पे देख क्वेश्चंस में कह रहा है कि केरल में स्त्री पुरुष जो अनुपात है महिलाओं के पक्ष में, महिलाओं के पक्ष में होने का तात्पर्य ये हुआ कि केरल में जो महिलाओं की यहाँ पे अनुपात जो देखते हैं वो ग्यारह सौ सॉरी दस सौ चौरासी होता है, एक हज़ार पुरुषों पर दस सौ चौरासी, इसलिए कह सकते हैं कि महिलाओं के पक्ष में। तो पहला पॉइंट्स में कोई दिक्कत नहीं, करेक्ट है। ध्यान रखेंगे सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य है केरल। क्लियर। सेकेंड पॉइंट में कह रहा है कि भारत में लिंगानुपात 943 हो गया, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, देख सकते हैं 943 हो ही गया, ये तो करेक्ट है। थर्ड क्या कह रहा है कि चंडीगढ़ में लिंगानुपात सबसे कम है। देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो ये गलत है, किस तरह से भी अगर देखें चंडीगढ़ अगर हम बात करें, अगर हम पूरे राज्यों में देखें तो राज्यों में सबसे कम किसका होता है, हरियाणा का सबसे कम। लेकिन अगर हम केंद्र शासित प्रदेश में चलें तो केंद्र शासित प्रदेश में भी सबसे कम जो होता है वो दमन एंड दीव का होता है, जो कि 618। तो हम ये कह सकते हैं कि चंडीगढ़ तो होगा नहीं, यहाँ पे हमारा राइट आंसर भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि हमें गलत ही बताना था कि सही नहीं है, तो ऑप्शन सी होगा। अगर हम बात करें ऑप्शन डी को, पांडिचेरी में स्त्री पुरुष अनुपात महिलाओं के पक्ष में। अब यहाँ पर भी बात महिलाओं के पक्ष में आ जा रही तो ये क्लियर होगा कि 1000 से अधिक होना चाहिए, तो 1000 से अधिक इसमें कितना है महिलाओं का पक्ष में, तो दस सौ सैंतीस आता है, ठीक है, दस सौ सैंतीस। ये चीज़ आप याद रखेंगे, क्लियर करते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपने अच्छे से समझ लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी बात पर अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार प्लीज़ एक लाइक तो कर ही देना। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस एक का नगरीकरण स्तर न्यूनतम है? बताइए कि सबसे कम नगनिक, नगनिक सॉरी नगरीकरण स्तर आपको बताना है, तो किसका नगरीकरण जो वो सबसे न्यूनतम है? तो सही उत्तर हो जाता है सबसे कम हिमाचल प्रदेश का, ऑप्शन ए सही उत्तर है। सबसे अधिक नगरीकरण अगर बात करें तो गोवा हो जाएगा यहाँ पे। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट क्या करें कि 2011 के जनगणना में भारत में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? देखिए ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि शहरों में शहरों की प्रतिशत कितनी थी, तो आई होप कि अब तक तो आपको याद हो जाना चाहिए था। देखिए शहरों में वहाँ पे मैंने बात किया था कि इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत। यहाँ पे हमारा जो सही उत्तर होगा, यहाँ पे पूछा जाए कि ग्रामीण, तो ग्रामीण मैंने आपको ऊपर में बताया था क्या अड़सठ दशमलव आठ चार प्रतिशत। तो हमारा सही उत्तर क्या है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है, ठीक है, option A will be correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत के तीन सर्वाधिक नगरिक नगरीकृत राज्यों का सही अवरोही क्रम बताइए।
नगरीकृत राज्यों का सही अवरोही क्रम, अवरोही क्रम का मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी कि घटते क्रम में सबसे अधिक जो नगरीकृत राज्य की बात करें तो वो कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। मैंने आपको ऊपर बताया कि सबसे अधिक जो होता है सबसे गोवा और सबसे कम हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा, सबसे अधिक गोवा, उसके बाद मिजोरम और उसके बाद Tamil Nadu. Right answer will be option D. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या करें कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति आबादी संकेंद्रित है। यहाँ पे देखिए अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब की बात की जा रही है, एसटी की बात की जा रही है। तो सबसे अधिक सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति आबादी जनसंख्या जो है वो किस राज्य में है? तो यहाँ से दो क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये कि जनसंख्या सिर्फ पूछा जाएगा कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य किसका, तो जनजाति का, अनुसूचित जनजाति का। तो उस कंडीशन में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश। लेकिन इसी क्वेश्चन में अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है, तो प्रतिशत अगर क्वेश्चन में लग जाए तो वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मिजोरम हो जाएगा। अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला राज्य मिजोरम हो जाता है। मिजोरम में प्रतिशत लगा देना है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जनसंख्या बोले तो मध्य प्रदेश है। तो फिलहाल राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये जनजाति था, ध्यान रखेगा, अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब। अगला पॉइंट में क्या कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जातियों के लोगों का प्रतिशत सबसे अधिक है। देखिए आगे क्वेश्चन के बाद प्रतिशत सबसे अधिक है, तो यहाँ पे बात किसकी जा रही है, अनुसूचित जनजाति, जो मैंने आपको ऊपर में बताया एसटी के बारे में बात की जा रही है। और सबसे अधिक प्रतिशत वाला राज्य के रूप में हम किसे टिक करेंगे, मिजोरम को। यहाँ पे तो मध्य प्रदेश नहीं है, लेकिन एग्जाम्स में डेफिनेटली मध्य प्रदेश भी रहेगा, जो कि आप कंफ्यूज हो जाओगे अगर आप अच्छे से नहीं याद रख, नहीं याद रखोगे तो डेफिनेटली गलती करना है। तो ये चीज़ आप याद रखना है। अगला पॉइंट क्या करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति, यानी कि अब यहाँ पे बात की जा रही है शेड्यूल्ड कास्ट की, सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य में पाई जाती है। देखिए यहाँ पर भी जनसंख्या की बात की जाए, यहाँ पे प्रतिशत नहीं लगा है। अगर क्वेश्चन में प्रतिशत नहीं लगा है और यहाँ पे अनुसूचित जाति की बात की जाती है तो उस कंडीशन में उत्तर प्रदेश को टिक करेंगे। लेकिन क्वेश्चन में अगर लग जाता है कि प्रतिशत सेम टू सेम क्वेश्चन रहता है, लेकिन सर्वाधिक जनसंख्या प्रतिशत किस राज्य में पाई जाती है, तो उस कंडीशन में हम टिक करते हैं पंजाब को, यहाँ पे प्रतिशत हो जाता। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि भारत की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति यानी कि एससी की जो जनसंख्या का योगदान है। क्वेश्चंस का मतलब ये हो रहा है कि भारत की कुल जनसंख्या जो 100% कुल जनसंख्या हो जाती है उसमें एससी की जनसंख्या का योगदान कितना है, कितने प्रतिशत है, एससी की बात की जा रही है। तो एससी की अगर हम बात करें तो 16.6 प्रतिशत, right answer will be option C. लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में एसटी की पूछ लेता तो एसटी की पूछता तो उस कंडीशन में आप आठ पॉइंट छः प्रतिशत को टिक कर देते हैं। ये आपके एसटी वाले, ठीक है। कुल जनसंख्या में आठ पॉइंट छः प्रतिशत एस टी, कुल जनसंख्या में एससी की बात करें तो सोलह दशमलव छः प्रतिशत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों का प्रतिशत सर्वाधिक है? ध्यान दीजिएगा, फिर से वो क्वेश्चन रिपीट हो गया है, अनुसूचित जाति जिसमें प्रतिशत आपको लगा हुआ है, मैंने आपको बताया भी था। अगर प्रतिशत नहीं रहता तो उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होता? प्रतिशत नहीं रहता तो उत्तर प्रदेश को टिक करते, लेकिन क्वेश्चन में प्रतिशत लगा हुआ है तो पंजाब को टिक करेंगे। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एससी की बात की जा रही है, अनुसूचित जाति शेड्यूल कास्ट की, ठीक है। अब यहाँ पे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, सिर्फ और एससी की बात करता, सिर्फ एससी की तो बात हो गई है, एससी की अगर बात करें तो यूपी, एससी के साथ अगर परसेंटेज की बात करें तो वहाँ पे आप पंजाब को टिक करेंगे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ एसटी की बात करें तो वहाँ पे आप मध्य प्रदेश को टिक करेंगे। सिर्फ और सिर्फ एसटी की बात करके परसेंटेज लगाए तो वहाँ पे आप मिजोरम को टिक करेंगे। बताइए, चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत कन्फ्यूजन्स वाला पॉइंट भी है, तो आप इसको याद रखेंगे। ये यूपी, पंजाब, मध्य प्रदेश और मिजोरम। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला पॉइंट ये है कि भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है। साक्षरता दर की जो गणना की जाती है किस आधार पर की जाती है? सात वर्ष के उम्र से ऊपर की जनसंख्या से स्टार्ट की जाती है जन साक्षरता दर की गणना करना, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की औसत साक्षरता प्रतिशत क्या है? भारत की औसत जो साक्षरता प्रतिशत है वो क्या है? क्वेश्चंस का मतलब ये कह रहा है कि एक मान लीजिए कि अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग साक्षरता दर है, तो ये एक औसत जो निकाला गया भारत की औसत साक्षरता दर एवरेज जो निकाला गया वो है क्या? ऑप्शन नंबर बी चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत, इसको आप याद रखेंगे। Option B will be correct answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में कितने राज्य जो है वो पूर्ण साक्षरता वाले हैं। सबसे पहले तो आपको ये मतलब समझना होगा कि पूर्ण साक्षरता वाले राज्य हम किसे कहेंगे। देखिए, पूर्ण साक्षरता वाला राज्य की श्रेणी में आने के लिए एक कंडीशन होता है कि अगर जिस राज्य का भी प्रतिशत साक्षरता दर नब्बे परसेंट से प्लस है उसको हम कहते हैं कि पूर्ण साक्षरता वाला राज्य, ठीक है। तो ऐसे में अगर हम बात करें कि भारत में कुल कितने राज्य जो कि पूर्ण साक्षरता के अंतर्गत आते हैं तो वो कुल तीन राज्य हैं जो कि कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहला बात करें तो केरल, जो कि केरल में 94 सबसे पहला टॉप पे आता है 94 परसेंट के साथ केरला। सेकेंड रैंक पे बात करें तो सेकेंड नंबर पे हमारा जो कि लक्षद्वीप आता है, जिसको हम लिख सकते हैं, चलो एल से लिख देते हैं लक्षद्वीप। लक्षद्वीप को आप याद रखेंगे 91.8 प्रतिशत, ठीक है, 90। देखिए ये परसेंटेज जो होता है वो थोड़ा सकता है इधर उधर हो सकता है, लेकिन एग्जैक्ट मैं आपको नहीं कह सकता हूँ क्योंकि मैंने अलग अलग जगह पर देखा, अलग अलग विकीपीडिया पर भी देखा तो उसमें अलग था, लूसेंट बुक में भी कुछ अलग था। तो थोड़ा सा आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, अगर आपका कहीं से अच्छा सोर्स मिल जाता है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप एनसीईआरटी बुक को देखते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है कि एनसीईआरटी को आप फॉलो कर लीजिएगा।
फिलहाल अगर हम बात करें थर्ड पे, तो देखिए थर्ड पे अगर हम बात करें तो कौन है, तो तीसरे नंबर पे देखिए ये 91% और जो यहाँ पे आप देख रहे हैं 91.8 और तीसरे नंबर पे आता है मिजोरम। तीसरे नंबर पे मिजोरम की अगर हम बात करें तो इसके अकॉर्डिंग कितना हो जाता है, तो इसका होता है 91.3%। तो देखिए ये आसपास में थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, लेकिन क्रम आपका यही है। सबसे टॉप पे आपका केरला, सेकंड नंबर पे लक्षद्वीप और थर्ड नंबर पे मिजोरम। ठीक है, तो इस तरह से हम कह सकते हैं हमारा तीस, तीन वैसे राज्य हैं जिनकी पूर्ण साक्षरता दर की श्रेणी में रखा गया। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है साक्षरता के, साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे। क्वेश्चंस को ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चंस का मतलब क्या कह रहा है। 2011 के जनगणना के अनुसार कौन सा जो राज्य यहाँ पे आप देख रहे हैं जो राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे। राष्ट्रीय औसत का मतलब मैंने आपको ऊपर बताया कि भारत का राष्ट्रीय औसत साक्षरता दर कितना निर्धारित किया गया, चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत। अगर अब इससे नीचे जाता है तो वो नीचे होगा, ठीक है, इससे नीचे जाता है तो नीचे होगा। यहाँ पे बात करें तो उड़ीसा, देखिए उड़ीसा की अगर हम बात करें तो कितना होता है, उड़ीसा के अगर हम देखें तो तिहत्तर दशमलव चार चार पाँच प्रतिशत, लगभग तिहत्तर दशमलव चार पाँच प्रतिशत। अब आप ये बताइए कि चौहत्तर से नीचे है कि नहीं, चौहत्तर से नीचे है तो करेक्ट आंसर हम ऑप्शन नंबर सी को टिक करेंगे। बाकी आप स्टेट का देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ये सभी के सभी चौहत्तर से प्लस में है। अब यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। चलिए अगला पॉइंट क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं में साक्षरता दर सबसे कम है। देखिए मैंने आपको ऊपर में क्वेश्चन ये बताया था, महिलाओं की साक्षरता दर सबसे कम किस राज्य में, तो यह है राजस्थान। ऑप्शन बी सही उत्तर है। कितना होता है मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि राजस्थान में कह सकते हैं कि 52.66, लेकिन बिहार में 53.33%, यानी कि राजस्थान से बिहार में महिलाओं की साक्षरता दर अधिक है। क्लियर, आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता प्रतिशत अधिकतम है। केंद्र शासित प्रदेश की बात की जा रही है और साक्षरता प्रतिशत सबसे अधिकतम पूछा जा रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता जो दर है वो सबसे टॉप पर है। तो ऊपर हम लोगों ने क्या देखा था, तीन जो ऐसे राज्य हैं जिनका प्रतिशत जो है सबसे टॉप पे है, नब्बे प्रतिशत अधिक, यानी कि पूर्ण साक्षरता वाले राज्य। पहला हम लोगों ने देखा था केरल, दूसरा नंबर पे लक्षद्वीप। तो लक्षद्वीप हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, और अगर हम यहीं पे क्वेश्चंस पे ये पूछता कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता सबसे कम है, तो कम के बात करें तो उसमें कौन सा हो जाता, कम के रूप में दमन एंड दीव। ठीक है, दमन एंड दीव, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, बिहार में साक्षरता की वर्तमान स्थिति क्या है। बिहार में साक्षरता की वर्तमान स्थिति क्या है।
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हम किसे टिक करेंगे? ऑप्शन नंबर डी को। इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत जो होगा वो करेक्ट आंसर है बिहार की वर्तमान साक्षरता दर, ठीक है, जो कि सबसे कम है, सभी स्टेट में सबसे कम है। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, भारत के दो सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन से हैं? भारत के दो सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन से? तो पहला तो केरल होगा, पहला केरल, दूसरे नंबर पे हमारा मिजोरम। तो यहाँ पे हम right answer option number D को टिक करेंगे और ये दोनों के दोनों राज्य जो कि पूर्ण साक्षर माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि 2011 के जनगणना में साक्षरता ज्ञात करने हेतु किस आयु वर्ग के लोगों को सम्मिलित किया जाता है? तो एक बार हम लोगों ने ऊपर में क्वेश्चन में देखा था कि सात वर्ष से एबव के जो भी आयु वाले होते हैं उनको शामिल किया जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। साक्षरता दर निकालने के लिए सात वर्ष से एबव के जो भी व्यक्ति होंगे उनको हम लोग यहाँ पे शामिल करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का 2.4 प्रतिशत है। ये तो बिल्कुल करेक्ट है, ये है क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। लेकिन इसमें पूछा है कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग आपको बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। परंतु इसकी संपूर्ण मानव जाति का यानी कि जनसंख्या का 16 प्रतिशत जनसंख्या, संपूर्ण मानव जाति का 17 प्रतिशत है, संपूर्ण मानव जाति का 18 प्रतिशत है, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा आपके अकॉर्डिंग राइट आंसर? अगर आपने ऑप्शन नंबर बी को टिक किया तो आपने गलत किया। Right answer will be option D, क्योंकि आपको बता दूं कि सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है, ठीक है। कुल आ, वर्ल्ड के जितने भी जनसंख्या उसका सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत हमारे भारत में निवास करते हैं, जो कि दुनिया के दूसरे सबसे अधिक जनसंख्या वाले कंट्री है। फर्स्ट रैंक पे तो आपको पता है चाइना, सेकंड रैंक पे हमारा भारत होता है। और अगर हम एरिया के अकॉर्डिंग देख ले तो क्या होगा, एरिया के अकॉर्डिंग भारत जो होता है वो सेवन रैंक पे है, ये पॉइंट भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की कुल जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या का क्या प्रतिशत है? एक्चुअली कहने का तात्पर्य ये हुआ कि अगर मान के चले कि इंडिया का हंड्रेड परसेंट जो कि जनसंख्या है तो उसमें बिहार का जनसंख्या, इसमें बिहार का हिस्सा कितना है, तो बिहार का हिस्सा होता है आठ दशमलव छः प्रतिशत। और इसी के साथ जनसंख्या के अकॉर्डिंग बिहार जो है वो तीसरे रैंक पे, लेकिन एरिया के अकॉर्डिंग बिहार जो है वो बारहवें नंबर पे, इसके ऊपर ग्यारहवें नंबर पे तेलंगाना, इसके नीचे तेरहवें नंबर पे वेस्ट बंगाल। तो ये सभी चीज़ आपको याद होनी चाहिए, अब तक याद हो गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से वह राज्य या फिर संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है जिसमें कोई भी अभिज्ञात जनजाति समुदाय नहीं है? जनजाति समुदाय नहीं है, क्या होगा राइट आंसर? तो सही उत्तर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यहाँ पे करेक्ट आंसर है वन टू थ्री फोर फाइव, सभी के सभी। दिल्ली में भी कोई भी जाति जनजाति समुदाय नहीं है, पंजाब में भी नहीं, हरियाणा में भी नहीं, चंडीगढ़ और पांडिचेरी, ये सभी के सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। Option number D will be correct answer. अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, भारत के संघ राज्य क्षेत्रों में सर्वाधिक नगरीकृत कौन सा है?
ऊपर में हम लोगों ने देखा था राज्यों में सबसे अधिक नगरीकृत गोवा, सबसे कम जो कि हिमाचल प्रदेश। लेकिन यहाँ पे संघ राज्य क्षेत्रों में सर्वाधिक नगरीकृत, संघ राज्य क्षेत्र में सबसे नगरीकृत की बात करें तो यहाँ पे सही उत्तर है option number B Delhi. Option B will be correct answer. ठीक है, तो यहाँ तक तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब आपके लिए दो क्वेश्चन, आपके लिए दो क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन मेरे लिए ही है। चलिए मैं आपको इस क्वेश्चन के बारे में बताता हूँ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत में 50% से अधिक निर्धन इन चार राज्यों में रहते हैं। 50% से अधिक जो निर्धन इन चार राज्यों में रहते हैं, और वो चार राज्य कौन से हैं? तो right answer will be option A. ठीक है, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा। इसी को शॉर्ट में बीमारू कहा जाता है। ठीक है, कभी-कभी ये पूछा जाता है कि बीमारू के अंतर्गत कौन-कौन से राज्य आते हैं, तो इसको मैं छोटा सा क्लियर करता हूँ। देखिए यहाँ से बी आई से बिहार हो जाता है, एम ए से मध्य प्रदेश हो जाता है, आर से आपका राजस्थान हो जाता है और यू से आपका उत्तर प्रदेश हो, सॉरी उड़ीसा हो जाता है। ठीक है, उड़ीसा। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, करेक्ट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, right answer will be option A, जिनको सब 50% से अधिक निर्धन जो कि इन्हीं राज्यों में रहते हैं। आई होप कि ये तो क्लियर हो ही गया होगा। अब आपके लिए दो क्वेश्चन है जो कि जिसका राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स करके बताएंगे। पहला क्वेश्चन ये कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है। पहला क्वेश्चन ये, ऑलरेडी हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। सेकंड क्वेश्चन की क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा राज्य बताइएगा नीचे कमेंट्स करके क्या होगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस टॉपिक से आपका सारा डाउट्स क्लियर हो गया होगा। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक अभी तक देख लिया होगा तो मुझे नहीं लगता कि अब आपको जनगणना 2011 से रिलेटेड कोई अलग से क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। अगर सारे वीडियो को सा-, सॉरी, सारे क्वेश्चन को अच्छे से आपने समझ लिया तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल्कुल ज़रूर ऑन रखिएगा। इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए हमसे हमारे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.